इस जीवन में कोई व्यक्ति शत्रु नहीं चाहता है, लेकिन जाने अनजाने ही सही हमसे कोई ना कोई शत्रु निभाता है। अब वह शत्रु हमेशा हर वल, हर वक्त, हर पल कुछ ना कुछ हमारा बुरा चाहता है या बुरा करता भी रहता है। कई बार लोग या शत्रु तंत्र बाधा उत्पन्न करते हैं, हमारा बुरा करने की पूरी कोशिश करते हैं। अब क्या किया जाए? शत्रु भय नाश सर्वप्रथम जरूरी है। अगर आप शत्रु का भय नहीं निकाल पाएंगे तो आप शत्रु से कभी विजयी नहीं हो सकते। विजय तो दूर की बात है, आप अपने जीवनी, अपने कर्म पे भी फोकस नहीं कर पाएंगे, अर्थात आप सार्थक रूप में कर्म नहीं कर सकते। तो अगर आपको सफलता हासिल करनी है, विजयी होना है, तो सर्वप्रथम शत्रु भय को अपने बुद्धि से निकालना होगा। इसलिए हम आपको दिखाने जा रहे हैं शत्रु भय नाशक यंत्र। यह यंत्र आप भोजपत्र पर धतूरे के रस से लिखे और गले में बांध ले। लेकिन हाँ, धतूरे के रस से लिखने के बाद भोजपत्र पर तुरंत गले में बांधने से इसका उतना लाभ नहीं होगा, इसमें शक्ति भरनी हो। तो शक्ति कैसे भरी जाए? शक्ति भरने के लिए आप इस यंत्र के समीप या इसके सामने बैठ करके आप जप करेंगे। कौन सा जप करेंगे? अपने इष्ट का। आप जिस भी इष्ट को मानते होंगे, जिस भी देवी देवता को मानते होंगे, जैसे हनुमान जी हुए, शिव शंकर जी हुए, माँ दुर्गा हुई, माँ काली हुई, आप जिसे भी मानते होंगे, आप उनके मंत्र का जप करेंगे। जप करेंगे कम से कम दस माला और इस यंत्र में शक्ति भरेंगे। माता रानी से संकल्प लेकर के कि शत्रु भय का नाश करने के लिए मैंने इस यंत्र को बनाया हुआ है। और उसके बाद आप इस यंत्र की पूजा करेंगे, जिसमें आप गूगल, धूप, अगरबत्ती वगैरह जला करके और फिर इसका धारण करेंगे। लेकिन एक चीज़ और बता दें हम आपको, अगर इस यंत्र को किसी शुभ दिन बनाया जाए, जैसे कि अमावस्या हुआ, पूर्णिमा हुई, दशहरा, दिवाली, होली जैसे त्यौहार हुए, तब यह ज़्यादा कारगर होता है। और एक बात का आपको ध्यान रखना है कि इस यंत्र को आपको ताकत भरते रहनी है। इसके पश्चात आप यंत्र आपने धारण कर लिया, आप अपने उस इष्ट का रोज एक माला जाप करते रहे, तब इसमें ताकत बनती जाएगी। कई लोग कहते हैं कि हमने यंत्र बनाया था, यंत्र कार्य नहीं करता है। देखिए, आपने यंत्र बनाया, लेकिन यंत्र में शक्ति भरना भी आवश्यक होता है। या तो आप यंत्र में पहले ही सवा लाख जाप करके यंत्र पहनिए, ताकि उसकी शक्ति धीरे धीरे कम होते होते भी सालों लग जाए। लेकिन सवा लाख जाप करके कोई आपको जल्दी इतनी मेहनत करके यंत्र नहीं देगा। इसलिए बेहतर है कि आप खुद ही दस माला का जाप कीजिए प्रथम दिन। उसके बाद आप अगर आप पॉसिबल है तो आप रोज़ दस माला कीजिए, लेकिन दस माला का आपका समय नहीं है तो एक माला तो रोज़ करके उस यंत्र में शक्ति भरते रहिए, तो आप उस आपको उससे लाभ मिलेगा। तो ये है शत्रु भय नाशक यंत्र।